प्रदान मंत्वी नरेंद्र मोदी आज मुंबई में अंतराश्ट्रे उलम्पिक समीती के 141 में सत्र का करेंगे उद्गाटन खेलों से संबंधे तहित धारकों के बीच बाचीत और ज्ञान साजा करने का आवसर करेगा प्रदान ये सत्र लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला ने G20 संसदिया अध्यक्षों के शिखर संबेलन पी-20 के समापन सत्र का मेलिया भाग कहा सभी वैश्विक चनौतियों को व्यापक पर इपेक्ष में देखने की जरूरत पी-20 में आए सदस्यों ने अंतर राश्टिय व्यापार को बढ़ावा देने और सप्लाई चेन में लचीला पन लाने के आवश्चक्ता का भी क्या उल्लेक भाश्पा ने कॉंग्रेस पर लगाए जूटी राजनीती करने के आरोब कहा कि जो वाइदे करते हैं उन्हें नहीं करते पूरा और कॉंग्रेस के पास जनता के लिए नहीं है कोई विजन करनाटक की कॉंग्रेस सरकार को भी लिया आले हाथ हो कहा करनाटक तेलंगाना और बाकी प्रदेशों के लिए बन गया है ATM कार्ड ओपरेशन अजय के तहत स्वदेश लोट रहे भारतियों ने की PM मोधी की प्रसंचा कहा PM मोधी का ये कदम लोगों के प्रती उनकी जवाब देही को है दर्शाता ओपरेशन अजय के तहत इसराइल से 235 भारतिय नागरिकों को लेकर दूसरा जथा पहुंचा स्वदेश कल पहले जथे में लोटे थे 212 भारतिये इसराइली सेना ने कहा बड़ी संख्या में उत्तरी घज़ा से दक्षणी घज़ा की और हुआ लोगों का पलायन सेयुत राश्ट ने कहा इसराइल की घोशना से पहले ही चार लाक लोग हुए हैं विस्थापित इसराइल हमास युद्ध में अब तक 3200 से ज़ादा लोगों की मौथ क्रिकेट विश्यू कप में आज भारत और पाकिस्तान आमने सामने भारत का टास जीत कर गेंदबाजी करने का फैसला पाकिस्तान की सधी हुई शुरुआत नमस्कार स्वागत है आपका डीडी न्यूस के इस बुलिटिन में मैं हूं निखिल सिंग और आई देखते हैं खबरों को अब विस्तार से प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी आज मुंबई के जियो वर्ड सेंटर में आयोजित अंतर राष्ट्रिय ओलंपिक समिती के 141 सत्र का उधगाटन करेंगे आयोजित का सत्र अंतर राष्ट्रिय ओलंपिक समिती के सदस्यों की एक महत्पूर्ण बैठक होती है आयोसी के सत्र में उलम्पिक खेलों के भविशे से सम्मंधित महतपूर निरन लिये जाते हैं भारत दूसरी बार और लगभग 40 वर्षों के अंतराल के बाद आयोसी के सत्र की मेजबानी कर रहा है तो लगबग 40 वर्षों के अंतराल के बाद आयोसी के सत्र की मेजबानी कर रहा है भारत आयोसी का 86 मां सत्र 1983 में नई दिल्ली में आयोजित किया गया था सत्र वैश्विक सहीयोग को बढ़ावा देने खेलों में उत्कृष्टता का उत्सव मनाने का प्रतीक है खेल जगत की प्रमुकहस्तियां विभिन्न खेल महासंगों के प्रत्निधी भी इस 141 सत्र में भाग लेंगे और खेलों से समंदित विभिन्न हित धारकों के बीच बादचीत और ग्यान साजा करने का ये सत्र अवसर प्रदान करेगा ये सत्र अंतराश्ट्री उलम्पिक समीती के अध्यक्ष तॉमस बाख और आयोसी के अन्न सदस्यों के साथ-साथ भारतिय खेल जगत की प्रमुकहस्तियां और भारतिय उलम्पिक संग के विभिन्न खेल महासंगों के प्रत्निधियों को भी हिस्सा लेने का अवसर प्रदान करता है ये लोग इसमें शिर्कत करेंगे और प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी आज अंतराश्ट्री उलम्पिक समीती के 147 सत्र का शुभारम करेंगे अन्निखेल संस्ताओं की भी दिल्चस्पी बढ़ रही है भारत में आने वाले पदकों की बढ़ती संख्या भारत के खेल में उज्जवल भविश्य को दर्शाती है और क्रिकेट जैसे खेलों का उलम्पिक में शामिल होना नई उम्मीदों को जगाता है इंटरनाशनल अलम्पिक कमेटी का सेशन भारत में मुंबई में हो रहा है और आज शाम को देश के यश्यश्वी परधान मंत्री निरेंदर मोदी जी भी IOC के सेशन में आएंगे 141st सेशन है और मैं यही कहना चाहता हूँ जो भारत के बढ़ते कदम खेलों में है और भारत सरकार का जिस तरह से खेलों के प्रतियोगदान रहा है खेलों के जगत में बहुत तेजी के साथ इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं मैडल्स की टैली बढ़ रही है और भारत नई उन्चाईयों पे जाने के लिए नई आयोजन के लिए भी तैयार दिखता है भारत और श्रिलंका के बीच आज हाई स्पीद नौवहन सेवा का शुभारम हुआ पोत परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बनन सोनवाल ने तमिलनाडू के नाग पतिनम बंदरगाह पर और विदेश मंत्री स जैशंकर और श्रिलंका के पोत परिवहन मंत्री ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के माध्रम से नाग पतिनम और श्रिलंका के कांके संतुरई के और 7,670 रुपए प्रतिवेक्ती है और श्रिलंका के जाफना तक पहुचन में इसमें तीन घंटे लगेंगे इस सेवा से तमिलाडू में नागपटिनम और श्रिलंका में कांग के संतुरई के बीच प्राचीन समुद्री मार्ग संभावित रूप से पुनर जीवित होगा और दोनों देशों में धार्मिक परेटन और व्यापार को बढ़ावा मिलेगा और इस कारिक्रम के दौरान अपने विडियो संभूधन में श्रिलंका के राष्टपती रानिल विक्रम सिंगे ने कहा कि उत्तरी श्रिलंका में संघर्ष के कारण भारत के साथ नौवहन संपर्क तूट गया था और अब इसे फिर से बहाल किया जा रहा है The connectivity between our two countries were disrupted due to the war in the north. Now peace has returned and we can re-establish the sea connectivity. I discussed this matter with Prime Minister Modi and I must thank him and the Indian Shipping Corporation for the role they have played in re-establishing this connectivity. This activity. इस मौके पर केंद्रिय पत्तन, पोट परिवहन और जलमार्ग मंत्री सर्बनन सोनवाल ने कहा कि भारत और श्री लंका के सांस्कृतिक संबंधों का एक लंबा इतिहास रहा है. साथी उनने कहा कि भारत और श्री लंका के बीच नौवहन सेवा इन्ही संबंधों का उदाहरण है. India and Sri Lanka have a long and rich history of cultural ties. The very service between India and Sri Lanka is a reflection of the same. Very services have traditionally been an important source of connectivity between the two countries, thereby facilitating movement of people, threats and goods for centuries. प्रधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये दोनों देशों के लोगों को बधाई दी. PM ने कहा कि नागपटनम और कांके संतुराई के बीच नौवहन सेवा का शुभारम दोनों देशों के संबंधों को और मजबूत करने में मील का पत्थर साबित होगा. The launch of a ferry service between नागपटनम और कांके संतुराई is an important milestone in strengthening our relations. Friends, India and Sri Lanka share a deep history of culture, commerce and civilization. During the recent vision of President Vikrama Singhe, we jointly adopted a vision document for our economic partnership. Connectivity is the central theme of this partnership. Connectivity is not only about bringing to cities closer, it also brings our countries closer, our people closer and our hearts closer. लोगसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला ने आज P20 के अध्यक्षता ब्राजील की संसत को सौंप दी. दिल्ली में 9 G20 संसतिये अध्यक्षों का शिखर सम्मेलन P20 के सफलता पूर्वक समापन के बाद, बिर्ला ने ब्राजील के चैंबर अध्यक्ष के अध्यक्ष ऑथर सीजर परेरा डी लीरा को अध्यक्षता सौंपी. P20 शिखर सम्मेलन के समापन सत्र में लोगसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला ने कहा कि ये बहुत गर्व की बात है कि सभी सांसदों ने P20 शिखर सम्मेलन के दौरान सयुक्त वक्तव के अपनाया जो सांसदों की आम प्रतिबधता को दर्शाता है. बिर्ला ने कहा कि इस दो दिवसिये सम्मेलन में वर्तमान वैश्विक चुनोतियों पर चर्चा की गई. उन्होंने कहा कि ये महतपूर्ण है कि सांसद इन समस्याओं के समाधान के लिए भविश्य के रोड मैप पर कैसे काम करेंगी. लोकसभाद धेक्ष ओम बिर्ला ने कहा कि कई देशों के प्रतिधियों ने पश्चिम एशिया और मध्यपूर्व की इस्तिती का भी उलेक किया. कुछ सदस्यों ने अंतराष्टिय व्यापार को बढ़ावा देने और सप्लाई चेन में लचीलापन लाने के आवशक्ता का भी उलेक किया है. ओम बिर्ला ने कहा कि आज के इंटरकनेक्टेट विश्व में हम किसी मुद्दे को आइसोलेशन में नहीं देख सकते. हम संगर्शों और विवादों के शांति पुन समाधान का समर्तन करते हुए अंतराष्टिय शांती, समर्दी और सद्भाव को बढ़ावा देने के लिए उत्पिरक रूप में प्रासंगिंग मंचों पर संसदिय राजने और प्रस पर समवाद जारी रखेंगे. हम आने वाले समय में अपने पुन एजेंडा और अपनी साजी परतिबद्दाओं को P20, G20 और उससे भी आगे बढ़ने के संकल्प को पुने दोराते हैं. उपराश्टपती और राज्यसभा के सभापती जगदीब धनकर ने भी P20 शिखर सम्मेलन के प्रतिधियों के सम्मान में दोपहर के भोजन की मेजबानी की. भारत ने G20 अध्यक्ष्टा के व्यापक धांचे के तहत दो दिवसिये शिखर सम्मेलन की मेजबानी की. भारत की G20 अध्यक्ष्टा की थीम के अनरूप P20 शिखर सम्मेलन का विशाए एक प्रत्वी, एक परिवार और एक भविश्य के लिए संसद है. और P20 समिट में शिरकत करने के लिए दिल्ली आये विभिन देशों के स्पीकर्स और सांसदों की धर्म पत्नियों ने दिल्ली में सिंट्रल कॉटेज इंपोरियम समेत कई स्थानों पर जाकर भारतिय कला और संस्कृती की जलक देखी. तो वहीं भारतिय परिधानों को पहन कर भारतिय रंग में रंगने की कोशिश भी की. इस मौके पर इटली की संसद चैंबर ओफ ड्यूपटी के स्पीकर की धर्म पत्नी इमिलिया रोमानों ने डीडी न्यूस के साथ विशेश बाचीत में भारतिय परिधान साड़ी पहनन भी दिली आई हैं लिहाजा जो आटन कल्चर से जुड़े हुए संस्थान है वहाँ जाकर उनका वो दीदार कर रही है और अभी हमारे साथ जो भारत सरकार का एक उपक्रम है जो कॉटेज है वहाँ पर अभी हम जनपत्त में मौजूद हैं जहां पर इटली के जो स्पीकर ह उनकी जो बेगम है जो धर्मपत्नी है इमीलिया रोमानो वो देखिए अभी भारतिय परिधान में जो इंडियन कल्चर है उसको एड़ाप्ट करते हुए वो इस साड़ी में नजर आ रही है और इन्होंने इसको धारन किया है क्या रियक्शन है वो हम सबसे पहले इन से जा ऑरन किया है वोग टने इस साड़ी ऑ करे दीजना मैं गया है पिर आ रेक्शन है ही यू फिरा यह कि ने डियरी आज को एड से तक दिक आर आ र्किल्स पाझा सिव जो अग्यटे स It was very interesting, full of culture, full of thoughts, and full of beautiful art. Congratulations. Thank you. देखिये, जो दुनिया भर के मुल्क से जो लोग यहां पर आते हैं, हिंदुस्तान, यहां की जो संस्कृति है, उसको कही न कहीं एड़ाप्ट करने की कोछिस जरूर करते हैं, और इसका जीता जागता उधारन हमारे सामने हैं. कि देखिये, इंडियन जो साड़ी है, उसको पहने बिना एक विदेश से आई हुई जो महला है, वो चूक नहीं रही है, और हिंदुस्तान की जो संस्कृति है, उसको इससे बखुवी समझा जा सकता है. कैमरामेन अजीत के साथ, राजेश राज, डीडी न्यूस, दिल्ली. और इसके बाद बात करेंगे, भ्रष्टाचार से जुड़े हुए कुछ मामलों की बात होगी, करनाटक की लेकिन रुकेंगे, एक चोटे से ब्रेक के लिए, कहीं मत जाएएगा, जल्द हाजिर होंगे. मां, ये खिर किसके लिए? आज तेरे दादाजी कर जन्हम देने, उनके लिए. तो मैं दादाजी को क्या जू? अपना वाल पोन देना? ये क्या कर रही है? दादाजी के लिए आईशमान कार्ड मना रही हूं. आधार OTP या Face Auth द्वारा अथेंटिकेट करें डिटेल्स भरें अब मुबाइल से फोटो कीच कर अप्लोड करें दाता जी ये लिजिए अपना आईश्मान कार ये उफार तो जीवन मेर काम आएगा अर एक प्रकार से PM जय अब गरीबों के जय बन गई है पांच लाग तक के मुफ्त उपचार की गारेंटी स्वास्थे का वर्दान आईश्मान की गारेंटी गीके शिवक्मार और सिद्रामयाग एक हाथ में कही रहते हैं और एड्मिट भी कर रहते हैं कि आपने गारेंटी के फिनांसिंग के लिए उनके पास पैसा नहीं है डेवलोप्मेंट के लिए पैसा नहीं है उन्होंने खुद का यही से अंबिका पती के घर से कल यह अंबिका पती के भाई कॉंग्रस में हैं ब्रदर इन लौ कॉंग्रस में हैं पिताजी कॉंग्रस के मले रहे हैं ब्रदर इन लौ कॉंग्रस के मले रहे हैं उनके घर से कल 42 करोड पैसा निकला है और अगर कॉंग्रेस के पास कोई गैरंटी है यही एक गैरंटी है कि कॉंग्रेस गैरंटी अफ करॉप्शन राजीव चंद्रशेखर ने कहा कि तेलंगाना और मध्धप्रदेश के चुनाव की फंडिंग के लिए करनाटक एक एटियम बन गया है एलेक्शन के दोरान हमने एक एड़टाइजमेंट निकाला था भाजपा ने और हमने प्रिडिक्ट किया था कि अगर कॉंग्रेस आता है करनाटक एक एटियम बनेगा और वो बनेगा और बन रहा है आज तेलंगाना के एलेक्शन के फंडिंग के लिए और मद्यवपरदेश के ऐलेक्शन के फंडि के लिएए है यह उनफॉर्चनेट है कि हमने यह हमारा यह जो प्रेडिक्षन सच आया है उनफॉर्चनेट हमारे लिए नहीं उनफॉर्चनेट करनाडक के लोगों के लिए की स्टेट बन गया है डीके शुकमार और सिद्रामे के हाथ इंडी लोटो यात्रा का एक एटियम और राजीव चंद्शेखर ने आगे कहा कि आजए के तहट स्वदेश लौट रहे भारतियों ने पीम मोदी के प्रिशंसा की है उन्होंने बताए कि इस वदेश लौट रहे भारतियों का कहना है कि पीम मोदी का ये कदम लोगों के प्रती उनकी जवाब देही को दर्शाता है ये हमारे सरकार हमारे प्रदानमंत्री के जो कमिट्मेंट है कि जो भी भारतवासी हाम्जवे में होता है या होती है उनको सरकार कभी भी नहीं हिचकिचाएंगे कि उनको वापस ले आए और जो भी effort जो भी करना है हम करेंगे इसका एक तरह से shining example हमने देखा कल हमने पहले भी बहुत बार देखा है युकरेन के केस में COVID के दोरान तो ये जो एक सरकार के बारे में trust है confidence है ये तो आप students से ही जान जाएंगे कि बहुत ही deep filled trust और confidence है और operation आजये के तहट इसराइल से भारतियों की स्वदेश वापसी जारी है इसी के तहट आज 235 भारतिये नागरिगों को लेकर दूस्टी फ्लाइट इसराइल के तेल अवीव से दिल्ली पहुँच गई है 235 लोगों के इस दल में दो शिशू भी है कल रात 11 बच कर दो मिनट पर इसराइल की राजधानी तेल अवीव से भारतियों के दूस्टे दल को लेकर विमान ने उडान भरी आज सुबह ये विमान नई दिल्ली पहुँचा विदेश राज्यमंत्री डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंग ने स्वदेश लोटे सभी नागरिकों की अगवानी की इससे पहले 212 भारतियों को लेकर एर इंडिया का पहला विशेश विमान कल नई दिल्ली पहुँचा था हमास के इसराइल पर हमले के बाद हालात लगातार गंभीर होते जा रहे हैं दोनों के बीच इस महीने के साथ तारीख से लड़ाई जारी है भारत ने इसराइल में फसे अपने लोगों की सुरक्षित वतन वापसी के लिए आपरेशन आजय शुरू किया है और हमारी समवाता मेखना देव ने स्वदेश लोटे लोगों से बात की अपरेशन अजय के तहर जो फ्लाइट आईए उससे वापस आए हैं क्या कहेंगे क्या प्रक्रिया थी किस तरीके से आप पहुंचे हैं अपनी शुक्रिया ग्यापन करना चाहते है भारत सरकार को और असाम सरकार को कि उन्होंने आप टेकन केर अवास और वो आए है यहां और वो लेके आए हमको इंदिया तक हम लोग जेरुसलम में रहते थे जो बीचो बीच है इसराइल का तो दक्षिन और उत्तर में जंग ज्यादा था हमारे यहां जंग ज्यादा नहीं था तीन-चार दिन के लिए साइरेन बज़ा था हम बॉम सेल्टर गये थे पर तीन-चार दिन बाद सिट्वेशन नॉर्मल हो गया था जरुसलम में पर फिर भी ताकि हम ज्यादा रिस्क ना ले तो हम लोग ने वापस आने का थान लिया एक तरीके से यहां पर रहने की ववस्था भी प्रदान कर रहे हैं किया मपरसन राहूल के साथ में मेंगना देव दिन्यूस नहीं देली situation was bit like uncertain over there we were staying in Rehavath there it was considered safe but we don't know like when the situation will turn by the time we reached airport there was a rocket like that landed in Rehavath and one person was injured so we were bit tensed but after reaching airport everything was taken care by embassy like all arrangements were done and compared to other countries I think India they managed to get us like with like everything going smooth so it was very easy to come back and who are like everybody from Indian embassy they helped us a lot so everything was fine this operation is really fantastic actually government taken I think extra effort to make it happen one thing I want to say I really thanks to Indian government who put a lot of effort to bring most of the students back to here it was like they are fine it was we were keep on updating our status there and city like Rehavath was much safer than the border areas so we were happy but then we did not expect the government of India will act so robustly and so quickly that we could come back so quickly I mean it was all just like within a three days government of India did an excellent job in evacuating the students and most of the students have almost returned and within a in fact last night I was talking to the ambassador of Israel in the airport in Tel Aviv airport and he was mentioning like within three four days we will evacuate most of the students that is fantastic I mean within a span of three four days if you are evacuating all students then that is one of the commendable job by government of India thank you so much thank you so much I'll see you I am I'm I am गाए तेनों गरबो ने जीले तेनों गरबो गुजरात नी गरवी ने रात छे गाए तेनों गर्बोने जीले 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 तेनों गर्बोने जी की थीम बिहार के मुंडेश्वरी मंदिर पर रखी गई है कराकार दिन रात मेहनत कर रहे हैं ताकि लोग दुर्गा पूजा का आनंद लेख सके देखिए ये विशेश रिपोर्ट राजधानी दिल्ली के चितरंजन पार्क में दुर्गा पूजा को लेकर तैयारियां जोरों से चल रही है कल से शार्दिय नवरात्री की शुरुआत हो रही है और दिल्ली के मिनी बंगाल के तौर पर प्रसिद सियार पार्क में भवे पंडाल बनाने की तैयारी जारी है सियार पार्क का पूजा पंडाल हर साल अपने आप में प्रसिद्धी बटोरता है हर वर्ष की तरह इस बार भी काली मंदिर में अस्टमी और नौमी के दिन संगीत सामारो का भी आयोजन किया जाएगा पूज़ और अपने पूज़ा पंडाल की तीम बिहार के मुंदेश्वरी मंदिर पर रखी गई है कलकार यहां दिन रात में इनक कर रहे हैं कोई बास से फ्रेम बना रहा है कोई रंग भी रंगे कपडे लगा रहा है तो कोई फोम पर डिजाइन कर रहा है पंडाल के परिसर को फूलों के डिजाइन से और जूमर से सजाया गया है दुरगामा, गनेश, शेर, महिशाशुर की मूर्ती को स्थापित करने के लिए परिसर में खास जगा दी गई है लोगों की सहायता के लिए पंडाल में सिसी टीवी और पुलिस कंट्रोल रूम भी बनाया गया है साथ ही खाने पीने के लिए फूट स्टॉल्स भी लगाये गये हैं शार्दिय नवरात्री की शुरुवात होनी ही वाली है और आपने देखा कि दिल्ली का मिनी कॉलकात्ता कहे जाने वाले चितरनजन पार्क में दुर्गापुजा को लेकर किस तरह से तैयारियां चल रही है राजधानी दिल्ली में आने वाले 10 दिनों में इसकी धूम रहेगी उमीद है कि यह दुर्गा पूजा लोगों की जीवन में खुशाली लेकर आएगा कैमरा परसन योगेश के साथ मैं पूरवा डीडी नियूस दिल्ली और केंद्रे ग्रह मंत्री अमित शाह गुजरात के दौरे पर है अमित शाह के लोगसभग शेत्र गांधी नगर में आगनवाडी बच्चों के लिए एक मनोरंजन यात्रा कायोजन किया गया यहां ग्रह मंत्री अमित शाह ने बच्चों के साथ कुछ वक्त पिताया और बात भारतिय रेल की माल ढुलाई कम समय में और सुगम तरीके से हो इसके लिए भारतिय रेल ने पूर्वी डेडिकेटट फ्रेट कोरिडोर का निर्मान सौ फीजदी पूरा कर लिया है और यह पंजाब के लुधियाना से बिहार के सोनगर तक तकरीबन 1337 रेल रूट किलो मीटर लंबी है देखिए यह रिपोर्ट भारती रेल ने रचा इतिहास सौनगर से पंजाब के लुधियाना तक 1337 किलो मीटर पूर्वी डेडिकेटट फ्रेट कोरिडोर बन कर तैयार तकरीबन 51,000 करून की लागत से तैयार EDFC से पावर हाउसों को कोईले की आपूरती जल्दे मिलेगी आज बड़ी खुशी की बात है कि इस्टन कोरिडोर जो 1337 किलो मीटर लंबा है उसका कारेप पूरा हो चुका है यह इस्टन कोरिडोर बिहार के सोनगर से प्रारम होता है डीडियू, इलाबाद, कानपूर, इटावा, टूनला होते हुए दाजरी, दिल्ली तक आता है और फिर आगे लूधियाना तक जाता है यह रूट देखा जाये तो हमारे होल मॉवमेंट के लिए बहुत महत्मूर रूट है इसके अलाबा इस पे फर्टिलाइजर, फूड, ग्रेन, स्टील, सिमेंट और अन्य चीजों का भी मॉवमेंट होता है पुर्वी डेडिकेटेड ट्रेट कॉरिडोर पर रोजाना 140 मालगाडियां चलेंगी जिसके 70 फीसद मालगाडियां कोई लेकी हैं जिसका सीधा फायदा पंजाब, हर्याणा, यूपी और दिल्ली के पावर प्लांटों को होगा इस कॉलिडोर पर सामानी ट्रेक से दुगनी स्पीट यानि तकरीबन 50 से 75 किलोमेटर प्रतिगंटे की रफटार से मालगाडियां चलेंगी सबसे बड़ी बात की यात्रिकाडियों की ट्रेक से मालगाडिया कम हो जाएंगी जिस से यात्रिकाडियों की पंक्श्वैलिटी बढ़ीगी और दुरूस्त होंगी वहीं अगर WDFC यानि वेस्टरन कॉलिडोर की बात करें तो यह भी 70 फीसद बन चुका है और इसे वित्वर्ष में 95 फीसद बन कर तयार हो जाएगा WDFC खुर्जा से JNPT मुंबई तक बन रहा है अब तक DFC कॉरिडोर पर 1,30,000 मालगाडिया परिचालित की जा चुकी है जिसमें पुर्वी डेडिकेटेट ट्रेट कॉरिडोर पर 75,000 मालगाडिया और पश्चुमें डेडिकेटेट ट्रेट कॉरिडोर पर 56,000 मालगाडियों का परिचालन किया जा चुका है अब शेक सिंग DD News दिल्ली और बिहार में नवरात्री के दौरान सिक्षकों के प्रसिक्षन का मुद्दा गर्मा गया है केंद्रे मंत्री गिरिराथ सिंग ने बिहार सरकार पर हमला बोलते हुए इसे हिंदूओं पर हमला बताया है बिहार में ये तुगलकी फर्मान जारी होता है अभी इन्होंने दसाहरे में सिक्षकों को आवासिये पर सिक्षन का लगा दिया नवरात्र में ये हिंदुआँ पे पढ़ार है बात इसराइल हमास के संघर्ष की इसराइल हमास संघर्ष का आज आठमा दिन है इसराइल ने घजा सीमा के पास टैंक, युद्ध सामगरी और इसराइली सैनिक तैनाद किये है इसराइल ने 11 लाक लोगों को जल्द से जल्द उत्तरी गाजा खाली करने का अल्टिमेटम दिया है इस बीच सेयुत राश्ट ने कहा है कि इसराइल के अल्टिमेटम से पहले ही गाजा में 4 लाक फिलिस्तिनों का पलाइन हो चुका है और गाजा बार्डर से हमारे संबाता अमरित पाल सिंग इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए है अमरित आप से ताजा हालात सूरत हालात क्या है वो जानना चाहेंगे अभी जो संघर्ष है उसकी क्या इस्थिति है देखें ताजा सूर्थे हाल ये है कि अब मैं इस वक्त गाजा बॉर्डर की जो गाजा पटी और इसरेल का बॉर्डर है उसके बहुत करीब खड़ा हूँ मैं अगर आपने कैमरा मैंन को कहूं कि आप पैन करके आपको दिखाएं ये दूर जो थोड़ी दूर करीब एक किलो म सेटल्मेंट खाली कर ली गई है उस पहाड़ी के उस पार गाजा पटी है यहां पर मैं अपनी आँखों से आटिल्री और टैंक देख सकता हूं जो मैं आपको कैमरा पर नहीं दिखा सकता हूं क्योंकि मुझको मना किया गया है इस कंडिशनालिटी पर हमें अक्सेस दी की आवाज है जो इसरेली आमी फायर कर रही है टैंक्स पड़ी संख्या में निकल यहां मैस कर लिए गए हैं यह कहा जा रहा है के इसरेल तियारी कर रहा है एक ग्राउंड असॉल्ट की एक ग्राउंड जमीनी हमले की और अगर वो होता है तो जो युद है उसका रुख बि बियानक और गंबीर हो सकती है अब इस्रेम ने कल ही कहा था कि और जो उत्र घाजा में सिविलेंस रह रे हैं वो पलाइन करें साउध की तरफ करीब 111 1.1 111 गयान लाइन 8000 ईव worn पॉंट पॉंट 690000000 अब फिलेंस नोर्फ 875 में रह रहे हैं तो अगर वो पलाइन करते हैं तो उसके consequences आप जानते हैं यूएन ने तो कहा है it will have devastating consequences भयानिक परिणाम होंगे उसके क्योंकि अभी भी siege जो इन्होंने impose की है गाजा ने पानी की बिचली की इंटरनेट की खाने की उससे humanity here in crisis वहां और गंबीर हो रहा है पर इसरेल को यहां पर जो sentiment यह है कि इन पर इनकी sovereignty इनकी territorial integrity पर एक terrorist attack हुआ है और उसका यह जवाब देंगे और जैसे प्रधान मंत्री यहां के प्रधान मंत्री बेनमेन नेतनियाहू ने कहा था that we will reduce them to rubble उनको मिटी में मिला देंगे तो हमास की बात करते हुए तो यह यह कह रहे हैं कि जो भी यह strikes कर रहे हैं वो हमास के basis पर कर रहे हैं उनके जो military basis हैं उस पर कर रहे हैं वही हमास और police philistinians का कहिना है कि civilians को target किया जा रहा है अब युद में अक्सर देखा जाता है कि सचाई सबसे बड़ी casualty है होती है तो वो ही यहां भी play out हो रहा है दोनों sides के अपने narratives हैं पर स्तिती काफी गंबीर है और युद अपने अरूज पे है निकल जी निश्ची तोर पर आप भी बिलकुल गाजा पटी के border पर मौजूद हैं तो निश्ची तोर पर मैं आपसे भी कहूँगा कि अपनी सुरक्षा का जरूर ख्याल रखेगा आप बेहद एक संघर्ष के लाके से reporting कर रहे हैं लगातार अपनी रिपोर्ट समय भेज रहे हैं एक बात और समझना चाहेंगे जो आपने कहा कि जमीनी युद्ध अगर होता है जिसकी तैयारी इस वक्त इसराइल कर रहा है कितनी संभावना आपको लगती है क्या कुछ तैयारिया है क्या आपको लग रहा है देखे तैयारिया इनकी काफी है इन्होंने ये बिलकुल फॉवर्ड बेसिस से अपने अपनी आपनी आपनी जो आमड पावर है जो बैसकी लिए नके तोपे हैं और इनके टैंक्स हैं आगे मूव कर दी हैं बिलकुल बॉर्डर पे ले आए हैं और यहां से ये लगातार ज अगर मैं दिखा पाऊं आपको तो इसरेली मिलिटरी बेस है जिसके पार से जो मिनियोवस लगाता जारी हैं और तो ये इंडिकेशन्स ये हैं कि यहां से इनको ग्राउंड असॉल्ट की तियारी करें पर उसके लिए इनके जहन पर ये हावी हो रहा होगा कि उसके रिस्पॉ उस पर हमास भी एक्ट करेगी हमास ने ये धमकी दी है कि अगर ये लोग मिलिटरी इन्वेजिन करते हैं मतलब बॉर्डर क्रॉस इनकी फौज करती है तो वहां उनके पास जो लोग बंदी हैं इनके इस्रेली सिविलियन्स भी फौजी भी सिविलियन्स में बच्चे देंगे अगर ऐसा होता है तो बीबी नेतनियाहू की सरकार पर प्रेशर और बढ़ जाएगा कि वो अपनी एक करें और डिसाइसिबली उनको डिसमेट करें ऐसा करना ये इस कशमे होंगे क्योंकि यूएन ने इसको क्रिटिसाइज किया अर्बी मुलकों ने क्रिटिसाइज क आंटिनी बिलिंकन कल यहां थे अब वो लेबिनन खतर महमूद अबास से मिल रहे हैं जो पैलेस्टिन अथारिटी के प्रेजिडन्ट हैं खतर से भी वो मुलकात करेंगे तो उसका अफेक्ट क्या होता है साओधी पहले कुछ कह रहा था साओधी की भी अब जो धवनी है व क्या अभी तक वेस्ट जो इनका साथ दे रहा है क्या वो देता रहेगा यह सब चीजें इनके जहन पर इस वक्त हावी होंगी और इसरेल यह इनी संभावनाओं के बीच क्या बहतर रस्ता हो वो तलाश रहा है जी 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 निश्चित तर पर एक बात और समझना चाहेंगे कम से कम जो इसरेल में जो आम नागरिक हैं उनके रियाक्शन्स क्या हैं बहराल जो घाजा के हालात हैं वो तो निश्चित तर पर नाजुक होंगे और पलायन भी वहां तेजी से जारी होगा उसके विशे में भी आप जानकारी देंगे क्या कुछा आपने के इसरेल के नागरिक क्या सोच रहे हैं जी इसरेल में क्या इस वक्त जो वहां के जो जन भावनाए हैं वो क्या है और घाजा के हालात भी मैं जानना चाहरा हूं क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि चार लाक लोग अभी और लड़ी वहां से पलायन कर चुक है क्योंकि ये घाजन हमास्त ने ये दावा किया है देखे ये है कि पलाइन जरूर हुआ होगा नंबर जरूर कंफिलिक्टिंग हो सकते हैं चार लाक नहीं होंगे परहापस दो लाक होंगे एक लाक होगा पर जब लोगों पर बंबारी गिरती है तो लड़ेंगी फॉज या म जरूर हुआ होगा मैं इस बॉडर के उस पार नहीं गया हूँ क्योंकि यहां से हमको अलाव नहीं कर रहे हैं उस पार घाजा पती में जाने के लिए तो अभी तक मैं वहां जानी पाया हूँ पर रिपोर्ट्स ये हैं कि हमास के कुछ पलायन हुआ है हमास एक नंबर क्लेम कर रहा है जो हिमानिटेरिन क्राइसिस वहां है बिलकुल जो कैजुलिटीज का नंबर है वो बढ़ रहा है करीब दो हजार घाजन्स मारे जा चुके हैं च्छे हजार के आसपास इंजर्ड हैं लाख इसराइल ये कहता रहे हैं कि हम सिर्फ मिलिटरी बेसिस पे अटैक कर रहे हैं पर इसलीन कैजुलिटीज हो रही हैं अब को लैटरल डैमेज की वज़े से हो रही हैं जैसे ये कह रहे हैं यहँजे से वो कह रहे हैं कि जान के टार्गेट किया जा रहा है ये सचाई तो जब योद खतम होगा जब बातें खुलेंगी तब पता लगेंगी पर ये बात बिलकुल सच है कि ये कैजुलिटीज वहां हो रही है वहां एक सीज है इन्होंने ब्लॉकेट कम्प्लीटली इंपोज कर दिय गया है फूड वाटर एलेक्रिसिटी इंटरनेट बुरी तरह ब्लॉक हुआ है वहां से जो इमेजेस आ रही हैं कि बचे मर रहे हैं लोग मर रहे हैं हॉस्पिटल्स में असेंशल मेडिसन की कमी हो रही है हॉस्पिटल्स को बंबाड किया जा रहा है तो ये रिपोर्ट्स वहां से आ रही हैं उनकी विरासिटी उनकी टूथ उनकी जो विरासिटी है उसको विरिफाई करना अभी मुश्किल है पर डिस्ट्रक्शन जरूर हो रही है अब आईए उस सवाल पे बड़ा जो दल्चस्प सवाल आपने पूछा कि इस्रेयल में क्या बावना है देखें म आबुदाभी पे मेरा स्टॉप ओवर था वहां से प्लेन बदलना था टेल वीव आने के लिए हमारे प्लेन में पता नहीं दुनिया के कई कई अलाकों से लोग इस्रेयली लोग लड़के यंग कोई सौफ़वेर इंजिनियर मिला वो कहता जी मैं सिंगपूर में विस्ट्स वापिस आ रहे हैं आप टेल वीव में चलें उसकी सड़कों पे आपको यंग्स्टर्स उनीस साल के पचे जो यूनिवस्टी में पढ़ते हैं कॉलिज में पढ़ते हैं फौजी वर्दियां पहन के क्योंकि यहां पे मिलिटरी कंस्क्रिप्शन जरूरी है मतलब आप बारवी के बाद यहां फौज आपको अठारा साल होने पे आपको करनी पड़ती है सब को जो एबल बॉडिड हैं तो वो बुला लिए गए हैं तीन लाख लोग जन भावना है जिस जिस से मैंने बात की उन्होंने का कि देखें जी उन्होंने हमको मारा हम उनके साथ र याहू की क्रेडिबिलिटी कتم हो रही थी पुलिटिकल चार्जिस थे करॉप्शन के चार्जिस थे तो उनको भी एक मौका मिल गया वो सब बात की बाते हैं वो कहते हैं मैंने का कि आपके उन्होंने पांच हजार रॉकिट्स फायर कर दिये आपकी सरकार को आपकी इंटेलि जो जन बावना है वो एंगर की है वो ट्रॉमा की है और वो लोग उस एक तरह के बदले की बावना है कि हमास को कम से कम के वो किते हैं पलेस्टिनियों से हमारा कोई इतकलाफ नहीं वो जो एरियास में हैं वहां रहें सरकार क्या करती है क्या नहीं करती उनके लिए हम नहीं के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं आपने बताया कतर के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं यूएस का अपना रूख है वेस्ट का अपना रूख है किस तरह से इसको समझना चाहिए क्या कुछ वर्ल्ड पॉलिटिक्स इसमें प्ले कर रही है कैसे इसको समझें देखे दुनिया शुरू से ही खेमों में बटी हुई है अब तो और लगता है अमरित पाल से का आडियो वीडियो जो है वो बहतर तरीके से नहीं मिल पार रहा है कनेक्टिविटी की प्राब्लम है और हम अमरित पाल से दुबारा संपर्क करनी के कोशिश करेंगे लेकिन अमरित पाल बार बार हम को उन्होंने ये बताया ये जानकारी दी कि वहां की जो फिती है वो निश्चित तोर पर नाजुक बनी हुई है क्योंकि संगर्ष का जो जो इलाका है वो जो संगर्श है वो लगातार जारी है पूरे इलाके में और इस्रेल की तरफ से जो जो जमीनी युद्ध है उसकी तैयारी की जा रही है और अगर जमीनी युद्ध हुआ तो इनिशित तोर पर इसके परिड़ाम और भी भायावा हो सकते हैं अमरित पाल ने ये भी बताया कि हमारे साथ जो इसरैल के जब और ने ऐनको जब इसरैल गए तो वहाँ पर जो जटन भावनाय है वो इस तरह से हैं कि लोग जो हमास के खिलाफ जो हमास ने हमला किया था उसके खिलाफ उनके अंदर बहुत भुसा है और लोग इस बात की तैय करेंगे इसराइल के प्रधानवंतरी बिन्यमिन नेतनियाहू ने हमास के खात्मे की किसम खाई है इसराइली सेना घजापटी पर संभावित जमीनी हामले की तैयारी कर रही है नेतनियाहू ने शुकरवार देरात राष्ट्र इस्तर पर प्रसारत एक संबोधन में कहा कि हमास के खलाफ इसराइल की सब्ताह भर चलने वाली जबाबी कारवाई का ये शुरुवाती दौर है उन्होंने कहा कि ये तो बस शुरुवात है और इसराइल इस चुद्ध को पहले से भी अधिक मजबूती से खत्म करेगा और स्युक्त राष्ट के महासचिव एंटोनियो गुटरेस ने पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा कि घजा की इस्तिती खतरनाक स्थर पर पहुँच गई है उन्होंने कहा कि प्रभावित लोगों की पीडा को कम करने के तरीकों पर ध्यान दिया जा रहा है और इसके लि को इंधन, भूजन, पानी समेत हर संभव मदद पहुचा सके और दक्षणी लेबनन से सटे इलाकों में इस्राइली सेना की गोलाबारी में एक पत्रकार की मौथ हो गई है जबकि चार अन्य पत्रकार घायल हो गए है इस्राइली हमले में मारा गया है पत्रकार न्यूज ए और माहेर नजेह शामिल हैं साथ ही अलजजीरा के भी अन्य दो पत्रकार घायल हुए है और कुछ आन्ने खबरों का रुख कर लेते हैं केंद्रिय मंत्री पुरुशोत्तम रूपाला अंधरप्रदेश के कृष्णपट्टम बंदरगाह पहुँचे इस मौके पर मत्सिपालन मंत्री साधीरी अपपला राजू क्रिशी मंत्री काकानी गोवर्धन रिड़ी समेथ भाश्पा के कई वरिश्ट नीता अपस्तित रहें कृष्ण पट्टिनम बंदरगाह में पुरुशोत्तम रूपाला मच्वारों के साथ बाचीत करेंगे और बीजेपी के वरिश्ट नेता रविशंकर प्रसाद ने चथीजगर सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि भूपेश बगेल की सरकार में सिर्फ ब्रस्टाचार हुए है सडक निर्माड से लेकर पी-म आवास योजना तक सब बीजेपी सरकार पे हुआ गोटाला कम था कि आप चले आए शराग गोटाले पर या शराग गोटाला कम था क्या तो फिर आपने नियुक्ति में भी गोटाला कर दिया अब आप कोई ठान में भी चलेगा साथ, कहीं तो छोड़ेंगे आप, कहीं तो छोड़ेंगे ये बिल्कुल ATM की परकाश ठाय है, ये मुझे बहुत और दूसरी बात के 36 गड़ में क्या है, सडके नाशनल हाईवे भारत सरकार डिजिटल प्लेटफॉर्म खुब है यहाँ पर, कल मैंने सोशल मेडिया में बात की, इन्फोर्मेशन हाईवे किस ने बनाया है, मोदी जी की सरकार ने, मोबाइल आया, फोरजी आया, बाकी आया, तो आज देखिए, पूरा 36 कवड है, अरमों सिंग से कारने अच्छा काम किया था, भूपेश भाबू क्या कर रहे हैं? नागालेंड के उपमुख्यमंत्री और भाजपा के नेता यान थुंगो पैटर्न ने कहा है कि प्रदान मंत्री मोदी के नितृत में देश विकास के रास्ते पर आगे बढ़ रहा है उन्होंने कहा कि आगामी पाँच राज़ों के चुनाव में भाजपा प्रचंड बहुमत से जीतेगी अगर आगे आगे डहा बादरा से लिएक्ट विकास के लिए झालो ने कहा है और बात क्रिकेट की क्रिकेट विश्रकप पे आज भारत और पाकिस्तान एहमदाबाद में आमने सामने हैं ताजा समाचार मिलने तक पाकिस्तान ने पांच विकेट के नुकसान पर 166 रन बना लिये हैं भारतिय कप्तान रोहित चर्मा ने टॉस जीत कर पहले गेन बाजी करने का रने लिया अब्दुल्ला शफीक और इमाम उलहक ने पाकिस्तान को सधीवी शुरुआत दी और पहले विकेट के लिए 41 रन जोड़े अब्दुल्ला शफीक को 20 के स्कोर पर मुहम्मद सिराज ने LBW आउट किया इमाम उलहक 36 रन बनाकर हार्दिक पांडिया का शिकार बने बाबा राजम और मुहम्मद रिजवान ने तीसरे विकेट के लिए 82 रन जोड़े बाबा राजम 50 रन बनाकर मुहम्मद सिराज की गेन पर बोल्ड हो गए तो बेहत महत पून मैच है और पाकिस्तान का ताजा समाचार मिलने तक साथवा विकेट गिर गिर गया है आई सी सी क्रिकेट विशुकप में आज भारत पनाम पाकिस्तान का महत पून और जो जिस मुकाबले पर सभी की निगाहे रहती है भारत और पाकिस्तान वो मुकाबला चल रहा है और पाकिस्तान का ताजा समाचार मिलने तक साथवाँ विकेट गिर गया है साथ विकेट पाकिस्तान ने खो दिये है और भारत ने टॉस जीता था पहले गेंदबाजी करने का निरने लिया इस पिच को देखते हुए और 171 रन अब तक पाकिस्तान ने बना लिये है 171 रन पर साथ विकेट गिर गये है जिस तरह से बाबार आजम के साथ में जो तीसरे विकेट का पार्टनर्शिप था जो 82 रन तक का था वो बेहद खतरनाक लग रही थी वो पारी और लेकिन पचास रन के स्कोर पर आउट किया हमारे साथ में हमारे समभाता नारायन इस वक्त जुड़े हुए हैं और ज्यादा अपडेट के साथ में नारायन जो शुरुआत थी पाकिस्तान की वो सधी हुई थी जो तीसरे विकेट का पार्टनर्शिप बाबार आजम के साथ में चल रहा था वो भी बड़ी खतरनाक लग रही थी लेकिन अभी इस्तिती ऐसा लगता है कि एक बार फिर जो है ट्विस्ट अंड टरंड के साथ में बढ़ रहा है मैच जी बिल्कुल एक शांदा शुरुआत की थी पाकिस्तान ने इस एक बड़े मैच में और लग रहा था कि स्कोर काफी आगए जाएगा और देखें एक सो पच्पन के रन पर उनके खाली तीन विकेट का लेकिन जैसे ही बाबर आजम का विकेट गिरा उसके बाद भारती गेंदबाजु ने एक शांदार वापसी की और उसके बाद लगातार उनके विकेट गिर रहे हैं तो एक बैटरी वापसी की भारती गेंदबाजु ने यहाँ पर और जो एक स्टार्टिंग में एक फ्लैट विकेट लग रहा था कि रन आसानी से बनेंगे उसके यहाँ पर लगाम लगाई और जिस तरह से कुल दीप यादव और जिस तरह से बुम्रा ने विकेट लिया र जो बल्ले बाज बैटिंग कर रहे हैं एक अच्छा खासा स्कोर जाएगा 300 के करीब जाने को ऐसा लग रहा था कि स्कोर जाएगा लेकिन जो सिराज ने विकेड लिया बाबा राजन की वा उसके बाद ऐसा एक फ्रॉट गेट से खुल गए और वो संभाल नहीं पाए अपना क पाकिस्तानी बैट्समेन और यहां पर शांदार प्रदर्शन रहा भारत ये गेंदबाजों का और अब ऐसा लग रहा है कि जल्दी पाकिस्तानी टीम ने पड़ जाएगे और आसानी से एक मैच को अपने कंट्रोल में लाए भारत ये गेंदबाज यहां पर जी साथ जो मै अग्सरती देखते हैं भारत ये बले बाजी करम को परदाद दुनिया में एकapping आफी जो नमर चार का जह कौन नंबर चार परहेगा का सता लेगा ती जिस तरह से हाल फिलाल मुन उन्हें अपने आपको स्थापित किया नंबर चार पे वो काबिले तारीफ है और उसके बाद जिस तरह से रवींद्र जड़ेजा और हर्दिक पांडिया आते हैं और बड़े बड़े शॉट लगाते हैं तो एक आकरामक आप देखिए एक बल्ले पाजी कर रहे हैं और जो आपने पूचा कि जिस तरह से शुबन गिल की वापसी हुई है सभी जानते हैं कि कि बड़े बल्ले बाज है शुबन गिल हर कोई चाहता है कि वह टीम में आये टीम से जुड़े लेकिन जिस तरह से वह वापस करके आरे तो लगता है कि थोड़ा रोई शर्मा ने भी अपनी प्रेस कॉंफरेंडर का कि 99% फिट है कुछ शंचर है तो उनको यहां पर आराम दिया जा सकता था क्योंकि यह तीसरा ही मैच उसके बाद 6 मैच बाकी खेलने हैं लेकिन अगर टीम ने उन पर विश्वाज जताया हुआ तो कहीं ने कहीं उनकी फ उननों देखा होगा कि रिकवर कर पाए हैं लेकिन अगर यहां पर जिस तरह से इशान किशन फॉर्म में चल रहे थे पिछले मैक्स में उनने शांदार बल्लेवाजी की अफ़गानिस्तान के साथ अगर उनको भी रिटेन कर लेते मेरे को लगता है कि जिस तरह से इशान कि होता भारती टीम के लिए यहां पर जी पाकिस्तानी गेंदबाजी की भी थोड़ी बात कर ले पाकिस्तानी गेंदबाजी को थोड़ा संगशेप में कितना खत्रा हो सकती है जी बिलकुल देखिए जिस तरह से पाकिस्तानी जो टीम जानी जाती है अपने गेंदबाजू के जानी जाती है शाहिन शाह अफरीदी जिस तरह से उन्होंने प्रदर्शन किया है पिछले कई सीरीज में वह काविले तारी वह भारत यह जो शीर्श कर्म है उनको काफी परिशानी में डाला है उन्होंने जो अगर इस्चा कप के पहले मैच दिखे जिसमें भारत आगया था तो काफी अच्छी गेंदबाजी की थी लेकिन पिछले मैच में जो श्रिलंका के साथ उनका मैच था इसी वॉर्ल कप में उसमें काफी उनको रन खर्च किये उनके काफी उनको महेंगे साबित हुए तो कहीं न कहीं वो थोड़ा सा अपने ट्रैक से अलग नजर आये बाजों के लिए तो ये ये बहुत महत्पून होगा गेंदबाज उसी तरह से प्रेशर में आते हैं कि नहीं ये देखने की बात होगी भारतिये बलेबाज है निश्चित तोर पर तयार होगे बहुत शुक्रिया नारायन इस तमाम बाचीत के लिए और हम बता दें कि जो त अर्जुन, एक्जाम सुन में यू मेड अस रेली प्राउट, अब आगे क्या सोचा है? पापा, मैंने I.T जाना है और इंजिनिर बनना है तिंक I.T, तिंक पित्यमंत्र अवार्ट्स.gov.in पर या अपने नजदीक की कॉमन सर्विस सेंटर से संपर्ख करें आवीदन की अवधी 15 अगस्त से 15 अक्तूबर 2023 है राश्ट्रिय गुपाल रत्नपुरसकार 2023 स्वागत है आपका ब्रेक के बाद और भारतिय बैटमेंटन स्टार पीवी सिंधू आर्क्टिक ओपन बैटमेंटन प्रत्योगिता में आज समिफाइनल मुकाबला खेलने के लिए उतरेंगे सिंधू का समिफाइनल में सामना चीन की वांग जी जी से होगा सिंधू ने इस से पहले शुकरवार को कार्टर फाइनल मुकाबले में वियतनाम की त्यू लिन गुएन को 20-22, 22-20 और 21-18 से शकस दी इस सुपर 500 इवेंट के नतीजे पैरिस 2024 ओलंपिक के लिए कौलिफाइंग रैंकिंग में गिने जाएंगे और बेलजियम ने औस्ट्रिया को 3-2 से हराकर यूरो 2024 के लिए कौलिफाइंग कर लिया है बेलजियम की ओर से रोमलू लुकाकू ने गोल के लुकाकू आठ गोल के साथ यूरो कौलिफाइंग में टॉप स्कोरर के तौर पर सामने है आस्ट्रिया की टीम की बात करें तो टीम को अब सुमवार को अगर टीम यूरो 2024 के लिए क्वालिफाइंग करना चाहती है तो उसे अरज़र बेजान के खिलाफ जो मकाबला है बहत बहत पून है उसमें जीत तर्श करनी होगी वहीं पुर्टगाल ने स्लोवाकिया को हराकर यूरो 2024 के लिए क्वालिफाइंग कर लिया है और पुर्टगाल की ओर से क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने दो गोल किये पुर्टगाल की ओर से गोल करने के मामले में क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने अपनी संख्या को 125 पहुँचा दिया है रोनाल्डो ने 125 गोल 202 मैचिस में किये हैं सुलवाकिया की टीम इस हार के बाद भी दूसरे स्थान पर ही मौजूद है तो इस समाचार बुलिटिन में बस इतना ही हमारी पूरी टीम को दीज़े इजाज़त टमस्कार